हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel mathsmasti18 पर। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं यूपी टेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज, जो कि 2011 से लेकर 2019 तक के आए हुए क्वेश्चन है। दोस्तों ये सीरीज अगर आपने कर ली ना तो आपके मैथ में 30 में 30 नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता दोस्तों। और यकीन मानिए दोस्तों, जब भी मैं मैथ के सोल्यूशन कराऊंगा ना तो आपको बहुत ही आनंद आने वाला है। और दोस्तों आप भी जैसा मैं करूँ ना, आप भी वैसा करने का प्रयास कीजिए और धीरे-धीरे अपने आप को इम्प्रूवमेंट करना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि 2011 में आया था। चलिए दोस्तों देखते हैं पहला सवाल हमारा क्या कह रहा है। दोस्तों पहला सवाल क्या कह रहा है, एक आपको स्क्वायर रूट चौंसठ दे रखा है, माइनस के क्यूब रूट चौंसठ का मान है। दोस्तों बच्चों वाले सवाल है। और दोस्तों मैं हमेशा से एक बात कहूँगा, आप कभी भी क्वेश्चन सॉल्व करो ना तो आपको ऑप्शन पे नज़र रखना ना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। देखना कैसे, जैसे ही मैंने ये पढ़ा ना और मुझे इतने ऑप्शन वीक दे रखे ना कि मैं ना चाहते हुए भी ऑप्शन ए लगा सकता हूँ दोस्तों। Option A is the right answer, और ये आप भी कर सकते हो। देखना कैसे, आप मुझे बताओ किसी का स्क्वायर रूट चौंसठ है, स्क्वायर रूट क्यूब रूट तो निकालना आता है, अगर ना आता हो ना कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं आपको एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो स्क्वायर रूट चौंसठ का क्या होगा, जैसे मान लो ये स्क्वायर रूट लिखा, इसका मतलब क्या होता है, किसी की पावर एक बटे दो, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे दो की जगह तीन लिख दूँ तो क्या होगा, किसी की पावर एक बटे तीन। इतनी बात समझ गए आप। देखना यहाँ स्क्वायर रूट चौंसठ मतलब जिसकी कुछ ना लिखा होता ना तो उसकी पावर क्या होती है, यहाँ पे दो मान लीजिए, अगर कुछ ना लिखा होता तो यहाँ पे दो होता है, समझ गए। अगर तीन है तो वन बाई थ्री, दो है तो वन बाई टू। अब चौंसठ तो यहाँ पे कितना आएगा चौंसठ। अब चौंसठ को ऐसे तोड़िए कि ये हमारा वन बाई टू खत्म हो जाए। चौंसठ को कैसे तोड़ना, आठ का अठवा चौंसठ होता है तो आठ की पावर टू, आठ की पावर टू और इसकी पावर कितनी हो जाएगी एक बटे दो। अब देखना पावर पावर क्या होता है, मल्टीप्लाई हो जाता है, दो गुणे एक बटे दो कितना हो जाएगा, खत्म, कितना हो जाएगा आठ की पावर एक, आठ की पावर एक मतलब क्या होगा आठ, समझ गए बात को। इसका मतलब ये है इसका जो स्क्वायर रूट आएगा वो कितना आएगा, आठ आएगा, समझ गए। अब देखना क्यूब रूट निकालने की मुझे ज़रूरत ही नहीं है, ये मैं मेंटली कर सकता हूँ। क्यूब रूट निकालने की मुझे ज़रूरत क्यों नहीं है, क्योंकि ऑप्शन इतने वीक दे रखे हैं। देखना कैसे, आप मुझे बताओ इसकी वैल्यू कितनी आई आठ। अब यहाँ माइनस लगा है, माइनस लगा है, इसकी वैल्यू कुछ भी आएगी, जब आठ में से घटाओगे ना तो इसकी वैल्यू कुछ भी आएगी, वो आठ से छोटी होगी नहीं होगी, समझ रहे हो, आठ से छोटी आएगी क्योंकि मुझे आठ में से कुछ घटाना है, आठ में से मुझे कुछ क्यूब रूट घटाना है, कितना घटाना है मुझे नहीं पता है, आठ में से कुछ घटा रहे हो ना तो इसका मतलब ये है कि वो वैल्यू आठ से छोटी आएगी। आठ से छोटी आएगी ना, ऑप्शन पे नज़र डालो, आठ से छोटी, ये तो आठ दे रखा है यार, आठ से छोटी आए, मुझे कुछ घटाना है, ये तो बड़ी यार, किसी में घटाओगे तो बढ़ थोड़े ना जाएगा, कम ही आएगा ना। ये देखो ख़त्म, ऑप्शन एक ही सही होना इसकी मजबूरी हो जाती है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ दोस्तों पहला सवाल आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। और चलिए बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर और, देखते हैं दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है दोस्तों।
तो ये रहा दोस्तों दूसरा सवाल। दूसरा सवाल क्या कह रहा है कि चार अंकों वाली बृहत्तम तथा न्यूनतम संख्याओं का योगफल है।
दोस्तों बिना पेन चलाए सॉल्व हो सकता है। आपको पता होना चाहिए कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या यानी मतलब बृहत्तम कितनी होती है, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, ठीक है। चार अंकों की सबसे छोटी संख्या यानी मतलब न्यूनतम, न्यूनतम कितनी होती है, हज़ार। आप मुझे बताओ नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में जब हज़ार जोड़ोगे तो कितना आएगा, दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, option C is the right answer. ये सब दोस्तों मेंटली करना है, बिना पेन चलाए, समझ में आ रहा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर और, देखते हैं तीसरा क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है दोस्तों।
तो ये रहा दोस्तों तीसरा सवाल। तीसरा सवाल क्या कह रहा है कि शुरू में तापक्रम 18 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ता है,
बहुत सही। फिर क्या कह रहा है, फिर तेईस डिग्री सेंटीग्रेड घटता है, वाह। और क्या कह रहा है, यदि प्रारंभिक तापक्रम 27 डिग्री सेंटीग्रेड हो तो अंतिम तापक्रम क्या होगा। दोस्तों सवाल पढ़ते ही आंसर आ जाना चाहिए 22 डिग्री सेंटीग्रेड। इसमें कुछ नहीं दे रखा है, सिर्फ जोड़ घटाना करना है। पता कैसे, उसने क्या कहा है कि शुरू में तापक्रम कितना बढ़ता, 18 डिग्री सेंटीग्रेड। पहले तापक्रम था कितना, प्रारंभिक तापक्रम था हमारा 27 डिग्री सेंटीग्रेड, 27 डिग्री सेंटीग्रेड था और शुरू में कितना बढ़ा, 18 डिग्री सेंटीग्रेड। तो 27 प्लस 18 कितना होता है, 45 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। अब जाके तापमान कितना हो गया, 45 डिग्री सेंटीग्रेड। अब क्या कह रहा है कि फिर 23 डिग्री सेंटीग्रेड घटता है, तो 45 में से जब 23 जाएगा, 45 डिग्री सेंटीग्रेड हाई था, अब वो क्या कह रहा है कि 23 डिग्री सेंटीग्रेड घट गया, तो 45 में से जब 23 घटेगा तो कितना आएगा, 22 डिग्री सेंटीग्रेड। उम्मीद करता हूं दोस्तों बिना पेन चलाए सॉल्व हो गया होगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौथे की ओर और, देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा हमारा क्या कह रहा है दोस्तों।
तो ये रहा दोस्तों चौथा सवाल। चौथा सवाल क्या कह रहा है कि एक मान निकालना है, minus two into minus three into minus four into minus five into minus six.
दोस्तों जब भी मल्टीपल करना है ना तो एक चीज़ ध्यान रखना, आपको सबसे पहले ये पता करना है कि आंसर जो भी आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद वो माइनस में आएगा या प्लस में आएगा। दोस्तों जब भी एक चीज़ ध्यान रखना, माइनस एक संख्या का गुणा माइनस लिखा हो और ये माइनस लिखा हो, जब भी माइनस इंटू माइनस करोगे ना तो क्या आएगा, हमेशा प्लस आएगा। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना। अब देखना कितनी संख्याएं दे रखी टोटल, एक दो तीन चार पाँच। अब देखना दो दो पेड़ बनाओ, दो दो, माइनस माइनस ये तो प्लस हो जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये बचेगा माइनस। इसका मतलब ये है कि ऑप्शन हमारा क्या आएगा, माइनस में आएगा। ऑप्शन माइनस में आएगा ना तो प्लस वाले क्या कर रहे हैं यहाँ पे, खत्म।
अब कुछ नहीं करना है, अब हमको टेबल पढ़ना है, देखना गुणा करना है, कुछ नहीं करना। दो तीन छः, छः चौको चौबीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस, एक सौ बीस और छक्का, एक सौ बीस छक्का कितना होता है सात सौ बीस, एक सौ बीस छक्का सात सौ बीस, और वो भी किसका, माइनस का, तो सात सौ बीस, option C is the right answer. दोस्तों बिना पेन चलाए सॉल्व करना है मेंटली और आपको समय बचाना है। उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौथा बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँचवें की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँचवा हमारा क्या कह रहा है।
तो ये रहा पांचवा
सवाल पांचवा सवाल क्या कह रहा है कि आठ के जी तीन सौ पचास ग्राम से तीन के जी एक सौ अठहत्तर ग्राम को घटाइए। दोस्तों बहुत ही आसान सवाल है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको थोड़ा सा सोचना है ना, और आपका answer option A is the right answer. पता कैसे, आपको सिर्फ ये सोचना है कि देखना आठ के जी तीन सौ पचास ग्राम से तीन के जी एक सौ अठहत्तर ग्राम घटा रहे हैं, क्या मुझे ग्राम की क्वांटिटी ज़्यादा दे रखी है? अगर ग्राम की क्वांटिटी पहले ज़्यादा दे रखी है तो मुझे यहाँ से हज़ार ग्राम लेना नहीं पड़ेगा कैरी, समझे? 350 ग्राम में 178 ग्राम आसानी से चला जाएगा, समझ गए बात को? बस इतना सोचो और ऑप्शन मार जाओगे। कैसे, आठ के जी में जब तीन के जी घटाओगे तो पाँच के जी मिलेगा, पाँच के जी मिलेगा, प्लस में जब 350 ग्राम में 178 ग्राम जब घटाओगे तो कुछ ना कुछ बचेगा, तो पाँच के जी और कुछ ना कुछ मिलेगा, तो पाँच के जी प्लस समथिंग आएगा नहीं आएगा, पाँच के जी प्लस समथिंग आएगा, पाँच के जी समथिंग आएगा, तो ऑप्शन बी और सी और डी सब खेल गए दोस्तों। ऑप्शन ए के अलावा कोई सही नहीं हो सकता दोस्तों। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर पाँचवा बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छठवें की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर छठवां हमारा क्या कह रहा है दोस्तों।
तो ये रहा क्वेश्चन नंबर छठवां। क्वेश्चन नंबर छठवां क्या कह रहा है कि 3.5 सेंटीमीटर व्यास वाले वृत्त की परिधि है।
दोस्तों आपको पता है वृत्त की परिधि क्या होती है? वृत्त की परिधि बोले या इंग्लिश में बोले सरकमफ्रेंस। सरकमफ्रेंस क्या होता है पूरा, जैसे वृत्त है, समझे, जैसे वर्ग में परिमाप होता है ना, ऐसे वृत्त में क्या होती है, परिधि होती है। वृत्त की परिधि ये होती है आसपास वाली, समझे, ये पूरा क्या होता है सरकमफ्रेंस। तो वृत्त की परिधि क्या होती है आपको पता ना हो तो आप कॉपी में लिख लीजिए। वृत्त की परिधि क्या होती है टू पाई आर. आपको दिया क्या गया है थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर व्यास वाले, आपको व्यास दिया गया। व्यास मतलब क्या होता है डायमीटर, डी से रिप्रेजेंट करते हैं। डी बराबर कितना दे रखा थ्री पॉइंट फाइव। अगर व्यास को मैं त्रिज्या में कन्वर्ट करूँ ना, व्यास क्या होता है, दो त्रिज्याओं से मिला होता है वो व्यास होता है। ये रेडियस, ये रेडियस, त्रिज्या यहाँ से सेंटर से आर और आर दूरी, अगर मैं दोनों की आर आर मिला दूं तो ये क्या हो जाता है हमारा डायामीटर हो जाता है। ये सब बेसिक बातें हैं, ये सब आपको आनी चाहिए। तो डायामीटर बेसिकली, बेसिकली क्या होता है कि दो रेडियस को मिलाकर जब कोई चीज़ बनती है तो उसको क्या बोलते हैं, डायमीटर बोलते हैं। तो टू आर बराबर कितना दे रखा थ्री पॉइंट फाइव, और आपसे पूछा क्या गया वृत्त की परिधि, तो बस थ्री पॉइंट फाइव इसमें रखना है। हमको क्या दे रखा टू आर बराबर दे रखा थ्री पॉइंट फाइव, और पाई, पाई की वैल्यू आपको पता ही है, पाई की वैल्यू कितनी होती है बाईस बटे सात, ठीक है। अब पाई की वैल्यू कितनी होती है बाईस बटे सात, और टू आर की वैल्यू दे रखी है, टू आर की वैल्यू कितनी दे रखा है, थ्री पॉइंट फाइव। बस आ गया आंसर हमारा सात पना पैंतीस पॉइंट फाइव। कितना आया हमारा आंसर, बाईस गुणे पॉइंट फाइव, बाईस गुणे पॉइंट फाइव करोगे ना, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस ग्यारह, बाईस गुणे पॉइंट फाइव कितना आएगा, ग्यारह centimetre. Option B is the right answer. दोस्तों बहुत ही आसान सवाल था, इसको ना दोस्तों ओरली लगा सकते थे, आपको कुछ नहीं करना करना है, सिर्फ आपको पता होना चाहिए कि वृत्त की परिधि क्या होती है, two pi R. Two pi R मतलब डायमीटर क्या होता है, टू are. To are दे रखा है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, बाईस बटे सात इंटू थ्री पॉइंट फाइव, सात पना पैंतीस, बाईस गुणे पॉइंट फाइव, बाईस गुणे पॉइंट फाइव मतलब बाईस का आधा, बाईस का आधा कितना होता है, ग्यारह। Option B is the right answer. उम्मीद करता हूँ दोस्तों क्वेश्चन नंबर छठवां समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सातवें की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सातवां हमारा क्या कह रहा है।
तो ये रहा
क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है कि संक्रिया नौ प्लस सेवन को कोष्टक में और फिर भाग किया गया चार फिर गुणा पाँच का मान क्या होगा। बच्चों वाले सवाल है, जैसे ही आपने पढ़ा ना तो आपके ऑप्शन पे पता ऑप्शन सी के अलावा कोई सही नहीं हो सकता। आपको मेंटली करना है यार, आपको बोर्ड मास रूल तो पढ़ा ही होगा। यूपी टेट अगर एग्जाम देने जा रहे हो तो बोर्ड मास का रूल पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा हो तो बोर्ड मास का रूल क्या कहता है, पहले ब्रैकेट जितने हो उसको करिए, फिर ऑफ, फिर डिवाइड, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन, समझे। बस हमने वही ध्यान रखा। कोष्टक के भीतर जो आ रहा क्या आ रहा, नौ सात सोलह, सोलह आ रहा, कोष्टक खत्म। डिवाइड फोर, सोलह में जब चार का भाग करोगे तो कितना आएगा, चार, चार आएगा। और चार में किसका गुणा करना है, पाँच का। जब चार में पाँच का गुणा करोगे क्या आएगा, ऑप्शन सी मतलब बीस, बीस द राइट आंसर. उम्मीद करता हूँ दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात बहुत ही आसान से समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठवां हमारा क्या कह रहा है।
ये रहा क्वेश्चन नंबर आठवां।
क्वेश्चन नंबर आठवां क्या कह रहा है कि मार्टिन जी हैं के पास कुछ मार्बल हैं, उनमें से उसने चौदह खो दिए, फिर भी उसके पास छः रह गए। आरंभ में उसके पास कितने मार्बल थे? इतना सरल सवाल था यार। उसके पास चौदह खो गए, अब बचे कितने, छः। ठीक है, चौदह खो गए, छः बचे, तो टोटल हुए कितने, बीस। भाई बीस होंगे आपके पास, उसमें आपने चौदह गिरा दिए, अब आपके पास मार्बल बचे कितने, छः, तभी तो छः बचेंगे ना जब चौदह गिर जाएंगे। टोटल कितने हो गए, बीस। Option B is the right answer. Option B कितना होगा, बीस, ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑप्शन ए देखना क्या दे रखा, आठ। आप मुझे बताओ, इतने बेकार ऑप्शन दे रखे, देखना जब आपने चौदह खो दिए तो इसका मतलब क्या टोटल आठ ही होंगे? पता नहीं किस प्रकार से ऑप्शन रखे थे, तो ऑप्शन ए तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता। खैर क्या करना, ऑप्शन बी इज द हमारा राइट आंसर। उम्मीद करता हूँ दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठवां बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ में हमारा क्या कह रहा है।
तो ये रहा क्वेश्चन
क्वेश्चन नंबर नौ में, क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है कि बस जोड़ गुणा भाग करना है और कुछ नहीं। क्या कह रहा है कि एक बटे तीन प्लस सात बटे नौ डिवाइड कोष्टक सात बटे दस इंटू एक सही एक बटे चार कोष्टक को सरल कीजिए। तो चलिए सरल करते हैं। आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था बोर्ड मास का रूल, बस कुछ नहीं करना, पहले ब्रैकेट के अंदर करना है बस। ब्रैकेट के अंदर क्या कह रहा है कि सात बटे दस इंटू वन सही एक बटे चार, मतलब मिक्स फ्रैक्शन कितना, चार एकम चार एक, पाँच बटे चार हो गया। तो सात बटे दस गुणा पाँच बटे चार, पहले इसको सॉल्व करना है, ठीक है। अब देखना पाँच दूनी दस कितना हुआ, सात ऊपर रहेगा सात, और दो गुणे चार कितना हुआ, सात बटे आठ। इस चीज़ को सॉल्व करने के बाद क्या आया, सात बटे आठ, और भाग लिखा है, जब भाग सात बटे आठ करोगे, ये बचपन में सिखाया गया, अगर भाग को हम गुणा करेंगे तो संख्या पलट जाती है, ठीक है, ये चीज़ समझ गए। अब देखना है यहाँ क्या लिखा, सात बटे नौ। अब मैं क्या कह रहा हूँ, भाग को गुणा करना है, भाग को गुणा करना है तो संख्या पलट जाएगी, सात बटे आठ है तो संख्या पलटने के बाद क्या हो जाएगी, आठ बटे सात, ठीक है। अब देखना सात से सात खत्म, कितना बचा, आठ बटे नौ। हम कहाँ तक सॉल्व कर चुके हैं, यहाँ तक। यहाँ तक सॉल्व करने के बाद मुझे क्या मिला, आठ बटे नौ। अब कुछ नहीं करना, एक बटे तीन में जोड़ना है, एक बटे तीन प्लस आठ बटे नौ, ठीक है। एलसीएम एलसीएम लेना जानते ही होगे, एलसीएम कितना आएगा, नौ, ठीक है, नौ एलसीएम आएगा। अब देखा तीन त्रिका नौ, मतलब कै बार जाएगा, तीन बार जाएगा, तीन एकम तीन, ठीक है। यहाँ नौ एकम नौ, एक का गुणा कितना, आठ, आठ तीन ग्यारह बटे नौ। ऑप्शन में देखिए ग्यारह बटे नौ कहाँ दे रखा, ये तो सात बटे नौ, ये आठ बटे नौ खत्म, ये सत्रह बटे नौ, यही हो सकता है ग्यारह बटे नौ, नौ एकम नौ और दो ग्यारह बटे नौ। Option B is the right answer. उम्मीद करता हूँ दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर दसवां हमारा क्या कह रहा है।
तो ये रहा क्वेश्चन नंबर दसवां। क्वेश्चन नंबर दसवां क्या कह रहा है कि 2.6 point six into zero point nine one का मल्टीप्लाई करना है। दोस्तों गधों की तरीके से मल्टीप्लाई करना ना लग जाना। अगर आप ऑप्शन पे नज़र रखोगे ना तो मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। ऑप्शन में देखना क्या दे रखा है, दशमलव को थोड़ी देर भूल जाइए, क्या दे रखा, तेईस छाछठ, तेईस छाछठ, तेईस छाछठ और तेईस साठ। क्योंकि हमको देखना लास्ट डिजिट हमारी क्या आएगी, छः का गुणा जब एक में करोगे तो लास्ट डिजिट क्या आएगी, छः आएगी, समझे, लास्ट डिजिट छः आएगी, इतनी बात समझ गए। तो छः आएगी तो मतलब ऑप्शन डी इज द तेईस साठ लिखा है, ऑप्शन डी तो हो ही नहीं सकता, समझ गए बात को। अब देखना ध्यान से, अब हमको सिर्फ ये देखना है कि हमको कितने अंक बाद डेसिमल नंबर मिलेगा, ठीक है। अब मुझे बताओ, दो अंक बाद डेसिमल यहाँ लगा है और एक अंक बाद डेसिमल यहाँ लगा, तो कितने अंक बाद डेसिमल मिलेगा, तीन अंक बाद डेसिमल मिलेगा। अब हमें ऑप्शन पे नज़र डालना है कि कहाँ पे तीन अंक बाद डेसिमल दिया गया है। देखना एक दो तीन, तीन अंक बाद डेसिमल दिया गया, ठीक है। तो ऑप्शन ये देखना, ऑप्शन ए के अलावा कोई सही हो ही नहीं सकता, क्योंकि ऑप्शन ए में ही मिल गया तीन अंक बाद डेसिमल। अब देखना यहाँ देखना, एक दो तीन चार, हमको चाहिए कितना, तीन, एक दो
यहाँ भी देख लो ना, यहाँ एक ही अंक बाद डेसिमल दे रखा है यार, ये तो हो ही नहीं सकता, पहले ही गलत कर दिया। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों क्वेश्चन नंबर दसवां बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां हमारा क्या कह रहा है।
तो ये रहा क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां क्या कह रहा है कि minus zero point zero zero eight का घनमूल है। दोस्तों बहुत ही आसान सवाल है, लेकिन आप घनमूल निकालने मत लगना, आप ऑप्शन में जाना और देखना किसी भी नंबर का घनमूल निकालोगे ना तो नीचे क्या आएगा, घनमूल आएगा। अब ऑप्शन में जाना और ये देखना कि किसका मुझे क्यूब करना है, घन करना है कि मुझे घनमूल के बराबर मिले, ठीक है। जैसे मैं कहूँ, अभी पहले आया था, जैसे चौंसठ है, चौंसठ का घनमूल निकालना है, चौंसठ का घनमूल कितना आएगा, चार चौको सोलह चौको चौंसठ, चार आएगा। अब आपको ऑप्शन, जैसे ऑप्शन चार दे रखा है, अब आपको देखना ये है कि इसका मुझे क्यूब करने पर मुझे चौंसठ मिलना चाहिए, तो, तो वो सही हो जाएगा। तो चार का क्यूब करोगे, चार चौको सोलह चौको चौंसठ मिल रहा है, ये सही हो जाएगा। अब इसी प्रकार से आपको ऑप्शन देखना है कि किसका मुझे क्यूब करें कि मुझे minus zero point zero zero eight दे। ऑप्शन ए क्या कह रहा है, माइनस दो, माइनस दो दे रहा है, माइनस दो का जब क्यूब करोगे ना तो यहाँ तो दशमलव आएगा ही नहीं, दशमलव नहीं आएगा तो ऑप्शन ए खत्म हो गया। अब देखना जीरो पॉइंट टू को जब क्यूब करोगे, क्यूब का मतलब क्या है, तीन बार गुणा करना, zero point two, zero point two into zero point two, तो तीन बार zero point two, zero point two, zero point two करोगे तो देखना कितने अंक बाद दशमलव आएगा, zero point two into zero point two into zero point two, एक दो तीन अंक बाद दशमलव आया। हमको चाहिए कितना, तीन अंक बाद चाहिए, एक दो तीन, तीन अंक बाद चाहिए। इसका मतलब ऑप्शन बी इज द हमारा राइट आंसर। ऑप्शन बी के अलावा कोई सही नहीं हो सकता। यहाँ देखना दो अंक बाद दशमलव आया तो दो अंक बाद इधर आएगा, जब गुणा करोगे तो दो अंक बाद यहाँ मिलेगा, दो अंक बाद यहाँ मिलेगा, कई अंक बाद मिलेगा, छः अंक बाद। यहाँ तो तीन अंक बाद पहले ही आ गया, तो क्या देगा तीन अंक बाद, समझ गए बात को। तो zero point two is the right answer. दोस्तों इस तरीके से सॉल्व करोगे ना तो बहुत ही आसानी से सॉल्व हो जाएगा और विद हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ सही कर पाओगे। उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बारहवें की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारहवां हमारा क्या कह रहा है।
तो ये रहा दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारहवां। क्वेश्चन नंबर बारहवां क्या कह रहा है कि चार सौ छियानवे में योग करोगे तीन सौ अठारह का और बताना ये निकटतम सैकड़े में मान है। निकटतम सैकड़े का मान समझे, जैसे मैं कहूँ मेरा कोई भी ऑप्शन सॉल्व करने के बाद, जैसे मैंने एक इक्वेशन सॉल्व की, उसके बाद आया कितना आंसर छियानवे, तो निकटतम सैकड़ा कितना होगा हंड्रेड। जैसे मेरा आया, अगर मान लीजिए मेरा आया एक सौ दस तो निकटतम सैकड़ा फिर कितना होगा हंड्रेड। अगर मेरा आया एक सौ इक्यानवे तो निकटतम सैकड़ा कितना होगा दो सौ। समझ गए। इसी प्रकार से आपको ये करना है कि चार सौ छियानवे में जब तीन सौ अठारह जोड़ोगे तो आपको देखना है कौन से निकटतम सैकड़े के पास है, वही हमारा आंसर हो जाएगा। मतलब निकटतम सैकड़ा मतलब मुझे दो जीरो चाहिए चाहिए। अब देखना ये ऑप्शन ए और ऑप्शन सी तो बेकार दे रखे हैं, मुझे हंड्रेड की वैल्यू के नियरेस्ट चाहिए जिसमें हंड्रेड आ रहा हो, समझे। तो चार सौ छियानवे जब तीन सौ अठारह जोड़ोगे, मैं क्या कह रहा हूँ कि चार सौ छियानवे को मैं पाँच सौ ले रहे, पाँच सौ मान ले रहा हूँ, पाँच सौ मान ले रहा हूँ, पाँच सौ और तीन सौ, आठ सौ हो गए। अगर यहाँ से देखो अठारह में से जब चार इधर दे दोगे तो पाँच सौ हो जाएगा, यहाँ कितना बचेगा चौदह, तो देखना यहाँ पाँच सौ हुआ, यहाँ तीन सौ चौदह हुआ, पाँच सौ और तीन सौ चौदह कितना हुआ आठ सौ चौदह। आठ सौ चौदह बताओ किस निकटतम सैकड़े के पास है, आठ सौ के पास है, आठ सौ के पास है, तो option B is the right answer. बस बहुत ही आसान सवाल है दोस्तों। चलिए तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरहवें की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरहवां हमारा क्या कह रहा है दोस्तों। तो ये रहा दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरहवां। क्वेश्चन नंबर तेरहवां क्या कह रहा है, चार माइनस एक बटे सात इक्वल टू है। बहुत ही आसान सवाल है, ऑप्शन पर नजर डालोगे ना तो एक ऑप्शन गलत हो जाएगा। देखना चार में से जब कुछ कम करोगे तो चार सही एक बटे सात कैसे आएगा, ये तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। ठीक है, आप देखिए करके देखते हैं क्या आंसर है हुआ हमारा। जब चार माइनस एक बटे सात करोगे तो क्या करोगे, सात एलसीएम हुआ, तो यहाँ एक है, एक सत्ते सात, सात चौको अट्ठाईस, अट्ठाईस माइनस सात एकम सात, एक गुणे एक, एक आया, अट्ठाईस में से एक गया सत्ताईस, सत्ताईस बटे सात, सत्ताईस बटे सात को फ्रैक्शन यहाँ पे देखो तीन बटे सात दे रखा, ये तो गलत हो जाएगा, हमको चाहिए कितना सत्ताईस बटे सात। यहाँ देखो पाँच बटे सात दे रखा, हमको चाहिए कितना सत्ताईस बटे सात, तो ऑप्शन सी के अलावा कोई सही हो ही नहीं सकता दोस्तों। हमें मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने की ज़रूरत ही नहीं, क्यों हम समय बर्बाद करें दोस्तों जब हमारा ऐसे ही आंसर आ रहा है, समझ रहे? तो उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर तेरहवां बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदहवें की ओर और देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदहवां हमारा।
क्या कह रहा है।
तो ये रहा दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदहवां। क्वेश्चन नंबर चौदहवां क्या कह रहा है कि भिन्न दे रखी है और एक भिन्न दे रखी उनको जोड़ना है। तो बहुत ही आसान सवाल है, दो सही एक बटे चार प्लस तीन बटे चार को जोड़ना है। तो दो सही एक बटे चार और तीन बटे चार जोड़ोगे तो कितना आएगा, तीन। Option D is the right answer. कैसे जोड़ा मैंने, आप देखना, चार दूनी आठ, एक नौ, नौ बटे चार हुआ, नौ बटे चार प्लस तीन बटे चार। ये आपको पता है जब भी कोई भी भिन्न दे रखी होती है उसके जो हर होते हैं जो दोनों बराबर होते हैं तो एलसीएम वही होता है, एलसीएम वही होता है और ऊपर ऊपर का जुड़ जाता है, नौ तीन बारह, तो कितना आया बारह बटे चार आया, बारह बटे चार कट जाएगा, चार तिया बारह। Option D is the right answer. उम्मीद करता हूँ दोस्तों बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा, बहुत ही आसान सवाल था। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रहवें की ओर और, और देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां हमारा। तो ये रहा दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां।
क्या कह रहा है।
क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां क्या कह रहा है कि 270 डिग्री माप का कोण एक उदाहरण है। दोस्तों ये एंगल के चैप्टर का है, एंगल चैप्टर पढ़ाऊंगा ना तो बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा कि एंगल क्या होता है। चलिए दोस्तों अभी के लिए संक्षेप में बता दे रहा हूँ। आप मुझे बताओ, देख लेना ऑप्शन को डिफाइन कर दे रहा हूँ ना। जैसे मैं कहूँ न्यून कोण क्या होता है, न्यून कोण आज से आप ध्यान रखना, न्यून कोण क्या होता है जो जीरो डिग्री से बड़ा हो और 90 डिग्री से छोटा हो, समझ गए। अगर मैं बात करूँ अधिक कोण क्या होता है, अधिक कोण क्या होता है 90 डिग्री से बड़ा होना चाहिए, ठीक है, और 180 डिग्री से छोटा होना चाहिए, ठीक है।
अगर बात करूँ समकोण क्या होता है, समकोण क्या होता है, जिसका एंगल कितना हो, 90 डिग्री। अगर मैं बात करूँ प्रतिवर्ती कोण क्या होता है, वो क्या होना चाहिए, 180 डिग्री से बड़ा होना चाहिए, वो क्या होता है, प्रतिवर्ती कोण। ये बात समझ गए। बस आपको करना क्या है, आप देखना क्या है, 270 डिग्री, 270 डिग्री मतलब क्या, 180 से बड़ा है, 180 से बड़ा है तो 180 से बड़ा है न तो ना तो न्यून कोण हो सकता है, ये 180 तक की होना चाहिए, ना कि बड़ा, ना तो अधिक कोण हो सकता है ना तो समकोण हो सकता है। जो भी 180 से बड़ा होता है उसको क्या बोलते हैं, प्रतिवर्ती कोण बोलते हैं या बृहत कोण बोलते हैं, बृहत कोण। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये 15 सवाल आपको बहुत ही अच्छे समझ में आया होगा। नेक्स्ट 15 सवाल अगली वीडियो में अपलोड होंगे दोस्तों। तब तक के लिए इस वीडियो को अपना प्यार बनाए रखना, और दोस्तों जो लोग नए हों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि उन लोगों का भी फ़ायदा हो। चलिए दोस्तों इसी के साथ विदा लेते हैं। जय हिंद दोस्तों।